हेलो स्टूडेंट्स, इस video के अंदर हमने जिस क्वेश्चन को कंसीडर किया बेसिकली ये एक वाइब्रेशन का क्वेश्चन है और इस वाइब्रेशन के अंदर हमसे नेचुरल फ्रिक्वेंसी पूछी गई है। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया था GATE 2008 के अंदर। 2008 के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया था, अगर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हम लोग ध्यान से समझे, लाइक इसमें दिया गया एक यूनिफॉर्म रिजिड रॉड हमारे पास में अवेलेबल है। A uniform rigid rod of mass m is equal to 1 kg, hinge sorry length L is equal to 1 meter is hinge at its center, मतलब सेंटर के साथ में हिंज है, and laterally supported at one end by spring of spring constant K, spring constant भी आपके पास में अवेलेबल है। Then the natural frequency of the system. Again natural frequency हमसे जब भी पूछी जाए, मैं एक ही बात को यहाँ पर रिपीट करूंगा, जब भी आपसे नेचुरल फ्रिक्वेंसी पूछी जाए, सिस्टम को आप डिस्टर्ब करके भी अप्रोच कर सकते हो, आप सिस्टम एनर्जी मेथड की मदद से भी सॉल्व कर सकते हो। अगर सिस्टम को आप डिस्टर्ब करके वहां पर नेचुरल फ्रिक्वेंसी फाइंड करो तो वो प्रोसेस भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, और सिस्टम को अगर एनर्जी मेथड से आपको सॉल्व करना हो तो किस तरीके से सॉल्व करना है। सबसे पहले हमें समझना कि अरेंजमेंट क्या दिया गया। अरेंजमेंट दिया गया कि एक लेंथ, एक हमारे पास में यहाँ पर रॉड दी गई है एल लेंथ की, बेसिकली इसको मिड पॉइंट से हम लोगों ने पिन कर दिया। अगर मिड पॉइंट से हम लोग यहाँ पर पिन कर रहे हैं तो इस एंड पॉइंट पे आपको एक स्प्रिंग लगा के दी गई है। बेसिकली एंड पॉइंट पर एक स्प्रिंग है, तो आप किस तरीके से इसको डिस्टर्ब कर सकते हो वो आपको समझना है, और किस तरीके से आप एनर्जी मेथड की मदद से आप इसको सॉल्व कर सकते हो ये भी आपको समझना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ डिस्टर्ब करके आप किस तरीके से यहाँ पर नेचुरल फ्रिक्वेंसी बता सकते हो। आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर इसे स्लाइटली डिस्टर्ब कर दो कुछ इस तरीके से। जैसे स्लाइटली डिस्टर्ब करोगे यहाँ पर क्या मिलने वाला है, एक x1 elongation system के अंदर आपको देखने को मिलेगा, या बोल सकते हैं एक x elongation system के अंदर या स्प्रिंग के अंदर देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से ऊपर की साइड ऊपर की साइड एक फोर्स लगेगा kx, और इसकी वजह से इस पॉइंट के अबाउट एक टॉर्क डेवलप होगा। बेसिकली ये रिस्टोरिंग टॉर्क का काम करेगा, और ये अगर रिस्टोरिंग टॉर्क का काम करेगा तो आप यहाँ पर इक्वेशन लिख सकते हो I theta double dot plus tau restoring is equal to zero. I किस पॉइंट के अबाउट, इस पॉइंट के अबाउट एसएचएम है तो डेफिनेटली इस पॉइंट के अबाउट आप आई कंसीडर करोगे, और वहां पर आई होना चाहिए M L square by twelve. अगर आई आपने पुट कर दिया तो टाउ रिस्टोरिंग क्या होने वाला है, K X multiply by L by two. Basically tau restoring भी अवेलेबल है आपके पास में, आई थीटा डबल डॉट भी अवेलेबल है, तो आप इसको नेचुरल फ्रिक्वेंसी यहाँ पर अगर जो बेसिक एसएचएम इक्वेशन होती है उससे कंपेयर करके ओमेगा एन कैलकुलेट कर सकते हो। इस video के अंदर हमने इस क्वेश्चन को एनर्जी मेथड से सॉल्व किया है। तो जैसे आप इसको डिस्टर्ब करोगे, जैसे आप इसे डिस्टर्ब करोगे, यहाँ पर बोल सकते हैं कि आपने इसको थीटा पर डिस्टर्ब किया तो स्प्रिंग के अंदर कितना एलोंगेशन आ रहा है, यहाँ पर एक्स एलोंगेशन आ रहा है, तो इसकी वजह से एक spring energy half K X square, और इसकी वजह से हमारे पास हमें एक और एनर्जी यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी देखने को मिलेगी, वो होने वाली है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। तो इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि एक बार तो मुझे थीटा डॉट को डिफाइन करना है और एक बार मुझे एक्स को डिफाइन करना है और फाइनली इसको थीटा में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले अगर मैं एक्स की बात करूं तो बेसिकली ये डिस्टेंस हमारी एक्स है, ये हमारे पास में एल बाई टू है और ये हमारे पास में थीटा। इस ट्रायंगल को मैं सेपरेटली कंसिडर कर सकता हूँ। ये होने वाला है एक्स, बेसिकली ये होगा एल बाई टू और ये एंगल होगा हमारे लिए थीटा। सो फाइनली मैं क्या बोल सकता हूँ यहाँ से x is equal to, बोल सकते हैं x is equal to L by two multiply by theta. तो आपने यहाँ पर x को डिफाइन कर दिया, आप यहाँ से बोल सकते हो x dot is equal to L by two theta dot. तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर रिप्लेसमेंट देने हैं। लाइक x को आपने यहाँ पर पुट किया L by two theta, next point अगर आप यहाँ पर देखोगे थीटा डॉट, तो आप यहाँ पर थीटा डॉट को भी रिप्लेस कर सकते हो बेसिकली यहाँ से। लेकिन हमें समझना है कि कौन से पार्ट की हमें जरूरत है और कौन से पार्ट की हमें जरूरत नहीं है। तो आपने क्या किया, सबसे पहले इसको थीटा की फॉर्म में कन्वर्ट किया। अगर ये थीटा की फॉर्म में रहेगा तो इसको भी थीटा डॉट की फॉर्म में रखना, कन्वर्ट करने की आपको जरूरत नहीं है। तो ई की इक्वेशन जो है आपके पास में आ चुकी है। अगर ई की इक्वेशन आपके पास में आ चुकी है तो आपको बताया जाता है यहाँ पर कि जो एनर्जी रहने वाली है वो कैसे रहेगी, कांस्टेंट। अगर एनर्जी कांस्टेंट रहेगी तो आप क्या बोल सकते हो, यहाँ पर टाइम के रेस्पेक्ट में इसका जो डेरिवेटिव रहेगा वो क्या रहने वाला है, जीरो। तो आपने इसको डिफ्रेंशिएट किया टाइम के रेस्पेक्ट में, और जैसे आप टाइम के रेस्पेक्ट में यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करोगे, अब आपको इसके अंदर सिर्फ सब्सटीट्यूट करना है आई जो आपको बताया गया था M L square by twelve, और जैसे आप इसको बेसिकली सब्सटीट्यूट करने वाले हो, अब लास्ट में आप इसे कंपेयर करने वाले हो theta double dot omega n square theta is equal to zero. जैसे आप इसको फाइनली कंपेयर करोगे, ओमेगा एन आपको फाइनली यहाँ से जैसे के और एम की वैल्यू आप पुट करोगे, अपने आप आपको यहाँ से ओमेगा एन मिल जाएगा। Clear? Thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.